जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, नमस्कार। मैं doctor S P Singh from New Light Institute आप सब प्यारे बच्चों के साथ पिछले 40 साल से। मेरे प्यारे बच्चों, मुझे ऐसा लगता है कि मैच की strategy होनी चाहिए, कितनी देर आपको खेलना है। तो आपको पता है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट का टाइम है, रैपिड रिवीजन चाहिए और इस समय बहुत ज्यादा जरूरी है क्या पढ़ना है, इससे ज्यादा जरूरी है क्या छोड़ना है। तो मेरे प्यारे बच्चों, हमने कोशिश यही की है कि जिन लाइनों से सवाल पूछे गए 21 में, 22 में, 23 में, अरे भाई जब उन लाइन से 20 में आया, 21 में आया, 22 में आया, 23 में आया, तो 24 में कहां से आएगा? मिला लेना 5 तारीख को पेपर, 24 में भी इन्हीं लाइनों से सवाल आने जा रहा है। समझ में आ जाए, बहुत अच्छी बात। एक बात और कहेंगे कि इस वीडियो को पूरा देखना और हल्के में मत लेना, इसमें 40 साल का अनुभव है। तो मेरे प्यारे बच्चों, हमने टोटल इसमें 17 लाइन या पैराग्राफ निकाले, टोटल 20 क्वेश्चन करा रहे हैं। थोड़ा दिमाग लगा लोगे तो आपको सवाल इसी से मिल जाएगा। तो अब बच्चों, बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर HOT-SPOT कराइए, शायद उन्होंने पिछली बार HOT-SPOT देखा था, बहुत फायदा हुआ था। तो बच्चों उसमें मिले थे 70 क्वेश्चन, इस बार मेरी पूरी कोशिश है आपको 90 सवाल मिले इस HOT-SPOT से। 5 मई को मिला लेना, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, 5 मई को पेपर भी होगा, यूट्यूब पे ये भी पड़ा होगा, ठीक है ना। तो बहुत ध्यान से सुनना सारी बातें, बहुत इत्मीनान से। तो लीजिए बच्चों, HOT-SPOT animal kingdom paper मिलेगा यहीं से neet 2024 में, इस चैप्टर की बात है। और प्यारे बच्चों, living world biological plant kingdom का वीडियो ऑलरेडी डाल चुके हैं, आप सब बच्चों ने बहुत प्यार से उसको देखा, बहुत अप्रिसिएट किया और वही रीजन है बच्चों की मैं वीडियो बनाने जा रहा हूं। तो ये HOT-SPOT पेज वही है जो आपने पहले पढ़ा था, उसको और मॉडिफाई किया है। जब हमें 100 में 70 नंबर मिले तो हमने सोचा neet 2024 में 100 में 90-95 नंबर मिले, और जो बोलता हूं होता है, देख लेना। अब प्यारे बच्चों, सबसे पहली बात कैसे हमें पता चलता है, ये देखिए आपके सामने पिरामिड है और यहाँ पर बच्चों पेज नंबर है और यहाँ पर बेटा ईयर है कि कब कब सवाल पूछे गए। तो भाई ये लॉटरी का नंबर लगा यहाँ पर 23 में, यहां से 2 सवाल आए। अब ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि इन 3 पेज से सवाल लाए, मिला लेना पेपर में, तो अच्छे से देख लेना। अगर पूरा पढ़ो तो इससे अच्छी कोई बात ही नहीं। ये वीडियो उन बच्चों के लिए है, अब भैया पूरा पढ़ के रिटेन तो हो नहीं सकता, ठीक है ना। तो अब इन लाइनों को बहुत कायदे से पढ़ना है आपको और पूरा वीडियो देखिएगा, ठीक। चलिए बच्चा वेटेज देख लेते हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 2020 में 7 थे, 21 में 4 थे, 22 में 2 थे और 23 में 2 सवाल पूछे गए थे। लेकिन इस बार 2 से ज्यादा सवाल आएंगे क्योंकि चैप्टर रिड्यूस हुए हैं। 2023 में एनसीईआरटी 1 की यूनिट 1 को कम वेटेज मिला था, इस बार कम से कम 10 सवाल आएंगे। आप सबको पता है लिविंग वर्ल्ड बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन सवाल नहीं थे। जब बेटा हम जब कुछ भी बोलते हैं तो पूरी स्टडी करके आते हैं, है ना, हवा में नहीं बोलते कुछ। तो 10 सवाल ये हो जाएगा बच्चों। ऑलरेडी हमने आपको living world biological plant kingdom का वीडियो डाल दिया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अच्छे से देख लेना। बहुत बच्चे कमेंट कर रहे थे सर लिविंग वर्ल्ड का वीडियो नहीं मिल रहा है। चलिए बच्चों, तो सत्यनारायण भगवान के इस अध्याय को शुरू करते हैं हम लोग।
और ये लाइन है बच्चों पेज नंबर 38 नई एनसीईआरटी से, बहुत इत्मीनान से देखेंगे, जल्दी नहीं करेंगे। यहां पर बच्चों दिया है आर्गन सिस्टम, तो यहां पर सारा देख लीजिए क्या है। पहला बेटा है protoplasmic level of body organisation, ये है बेटा फाइलम प्रोटोजोआ जिसको हमारे बच्चों ने पढ़ा प्रोटिस्टा में। दूसरा है बेटा पोरीफेरा, ये होता है बेटा सेलुलर ग्रेड, इसको पढ़ा पोरीफेरा में। तीसरा है बेटा सिलेंटेटा, जहां पर होता है टिश्यू ग्रेड, जिसमें आता है हाइड्रा टिश्यू ग्रेड। और बेटा प्लेटी हेलमिन्थीस में आर्गन ग्रेड। और जब बेटा एस्के हेलमिन्थीस से कार्डेटा तक जाएंगे तो यहां पर होगा आर्गन सिस्टम ग्रेड। अब बच्चों ध्यान से सुनो, ये लाइनें जो है ना कुछ चीजें बता रही है। अब तुम प्रोटोजोआ से जैसे जैसे बढ़ोगे लाइफ साइकिल, लाइफ और स्ट्रक्चर सब कुछ कॉम्प्लेक्स होता जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब हम आपको आर्गन ग्रेड और आर्गन सिस्टम ग्रेड में थोड़ा सा डिफरेंस बता दें। बेटा जब कभी ऐसा हो जाए कि दो या दो से अधिक आर्गन एक साथ मिलकर एक स्पेसिफिक फंक्शन करेंगे तब इसको बोलते हैं आर्गन सिस्टम। अलग-अलग आर्गन होते हैं लेकिन उनका कनेक्शन प्रॉपर नहीं हो पाता प्लेटी हेलमिन्थीज में, इसलिए आर्गन ग्रेड है। और एस्के हेलमिन्थीज से उसमें कनेक्शन हो जाता है, आपस में मिलके एक पर्टिकुलर फंक्शन परफॉर्म करते हैं, इसलिए बोलते हैं आर्गन सिस्टम ग्रेड। अब फॉर एग्जाम्पल आपको बता दें, एक्सक्रीटरी सिस्टम लीजिए, किडनी है, यूरेटर है, ब्लैडर है, ये सब मिलके कोऑर्डिनेट करके काम करते हैं, इसीलिए बोलते हैं आर्गन सिस्टम ग्रेड। तो ये लाइन आपको कंफ्यूज करती है, आर्गन सिस्टम ग्रेड ये एस्के हेलमिन्थीज शुरू हुआ। जरा देख लेते हैं एनसीईआरटी क्या लिखता है भैया, इकाइनोडर्म एंड कार्डेट्स। चलिए भाई, organ have associated to form functional system, each system concerned with a specific physiological function, this pattern is called as organ system level organization. अब ऊपर ये फाइलम का नाम दिया, हमने बता दिया एस्के हेलमिन्थीज से लेकर कार्डेटा तक ये फाइलम के नाम दिए। तो जब भी पूछा जाए कि आर्गन सिस्टम ग्रेड क्या होता है तो आप बताओगे कि दो या दो से अधिक आर्गन मिलकर आपस में कोऑर्डिनेट करते हैं। जैसे आपने पढ़ा ना nervous system, endocrine system, neuro endocrinology, clear हो गया होगा। फिर से देख लीजिए, protoplasmic level, protozoa, cellular grade, Porifera, Coelenterata, tissue grade, Platyhelminthes, organ grade, Aschelminthes to Aschelminthes to Chordata, organ system level body organisation. तो ये बच्चों था आपका पहला पैराग्राफ। अब जरा क्वेश्चन देख लीजिए, ये तीन कैरेक्टर बच्चों यहां पर दिए हैं। Consider the following organ system level body organisation, इसका मतलब हम लोग एस्के हेलमिन्थीज के नीचे कोई नहीं सोचेंगे।
बाईलेटरल सिमेट्री कहां से शुरू हुई भैया? प्लेटी हेलमिन्थीज, तो प्लेटी हेलमिन्थीज के नीचे नहीं सोचेंगे। सीलोमेट विद सेगमेंटेड बॉडी, तो सीलोमेट बेटा अगर दिया है तो हम लोग एनिलिडा से पहले नहीं सोचेंगे, क्योंकि प्लेटी हेलमिन्थीज एसिलोमेट है, एस्के हेलमिन्थीज स्यूडोसिलोमेट है, एनिलिडा से कार्डेटा तक ट्रू सिलोमेट होते हैं, इसलिए इनको बोलते हैं यू सिलोमेट। और बेटा अगर टिश्यू बन जाएगा तो यू मेटाजोआ, एक होता है मेटाजोआ, एक होता है यू मेटाजोआ। यू मेटाजोआ जब टिश्यू बन जाएगा, यू सिलोमेट जब सिलोम बन जाएगा। अब ये कह रहे हैं Annelida, Mollusca, Chordata, Annelida, Arthropoda, Chordata. अब यहां पर बच्चों बाइलेटरल सिमेट्री भी दी है, तो आपको ये अच्छे से पता है कि बाइलेटरल सिमेट्री प्लेटी हेलमिन्थी से लेकर कार्डेटा तक होता है। एडल्ट में दो फाइलम में सिमेट्री चेंज हो जाती है, एक मोलस्का और दूसरा इकाइनोडर्मेटा। मोलस्का में सिमेट्री हो जाती है एडल्ट में एसिमेट्रिकल। खूब ध्यान से सुन लीजिए, मोलस्का में लार्वा में पूछेंगे तो बाइलेटरल, एडल्ट में पूछेंगे एसिमेट्रिकल, इकाइनोडर्मेटा में लार्वा में पूछेंगे बाइलेटरल, एडल्ट में पूछेंगे रेडियल। क्लियर? तो इसमें बेटा बाइलेटरल सिमेट्री वाला अगर देखें, ट्रू सिलोम तो ठीक था, आर्गन लेवल भी ठीक था, ये बाइलेटरल सिमेट्री में दिक्कत हो रही है। तो बेटा मोलस्का में बाइलेटरल होती नहीं, यहां भी देखिए मोलस्का है, यहां भी मोलस्का है, ये तीनों ऑप्शन कैंसिल हो जाएंगे बेटा, तो ऑप्शन क्या बचा? बी। क्लियर? तो ऐसे करके आपको सवाल करना है। चलिए दूसरा देख लेते हैं बच्चों। Animal like annelid arthropod where the body can be divided into two identical left and right half in only one plane exhibit bilateral symmetry. अब बेटा तीन तरह की सिमेट्री है, याद रखिएगा। जो प्लेन ऑफ डिवीजन है वो सेंटर से होके जाना चाहिए। जैसे मान लो कोई गोल चीज है ना, तो बिल्कुल ये सेंटर से होके जाए, बिल्कुल ये सेंटर से होके जाए। तो अगर मोर देन वन प्लेन से डिवाइड करेंगे तो बेटा सिमेट्री होगी रेडियल, और जिसको आपने फ्लावर में पढ़ा था एक्टिनोमार्फिक। अगर बेटा केवल एक प्लेन से करेंगे तो सिमेट्री होगी बाइलेटरल, और जिसको आपने फ्लावर में पढ़ा था जाइगोमार्फिक। और अगर बेटा किसी भी प्लेन से डिवाइड नहीं करेंगे तब उसको बोलते हैं हम लोग एसिमेट्रिकल, नहीं कर पाएंगे तो। तो animal like Annelida Arthropoda where the body can be divided into two identical left and right half only one plane, यहां पर हो गई बाइलेटरल सिमेट्री। तो सवाल बनेगा बाइलेटरल सिमेट्री किसमें है, तो याद रखिएगा Platyhelminthes to Chordata, adult में दो फाइलम में सिमेट्री चेंज हो जाएगी।
Which of the following animal are true coelomate which have bilateral symmetry? तो बेटा ट्रू सिलोमेट बोल रहे हैं ना, तो एनिलिडा और उसके बाद आएगा तो एडल्ट इकाइनोडर्मेटा। बाइलेटरल सिमेट्री पूछ रहे हैं ना, तो एडल्ट इकाइनोडर्मेटा अभी बताया ये होगा नहीं। एस्के हेलमिन्थीज ट्रू सिलोम है नहीं, स्यूडोसील है, ये भी गलत हो गया। प्लेटी हेलमिन्थीज तो बच्चों ए सिलोमेट होता है, ये भी गलत हो गया। तो ऑप्शन क्या हो गया बच्चों, ये फोर, सेकेंड इज फोर। चलिए थर्ड, ये बेटा डायग्राम आपको एबीसी करके दे सकते हैं और आपसे पूछ सकते हैं कौन सा ए सिलोमेट है, कौन सा सीडो सिलोमेट है, कौन सा सिलोमेट है। पेज नंबर 39 का सवाल है, इसमें हमने एक सवाल आपके लिए फ्रेम कर दिया। Find the correct option. Mollusca acoelomate नहीं भाई, सिलोमेट। एनिडा के बाद सब सिलोमेट। प्लेटी हेलमिन्थीज सिलोमेट नहीं भाई, ये सिलोमेट। एस्के हेलमिन्थीज स्यूडो सिलोमेट, तो ये तो गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। एस्के हेलमिन्थीज स्यूडो सिलोमेट सही है। इंसेक्ट स्यूडो सिलोमेट नहीं भाई, आर्थ्रोपोडा का मेंबर है, ये भी टू सिलोमेट है। तो थर्ड का बेटा ऑप्शन क्या हो गया आपका, सी सही हो गया। चलिए अगला पैराग्राफ हमारे हिसाब से सुनो भैया, ये हम जो भी बता दें, जितने फाइलम के एग्जाम्पल हैं एक कॉपी पे नोट कर लो, याद करना, और एक बार में याद नहीं होगा बार बार उसको देखना। हर बार एक सवाल या मैचिंग एग्जाम्पल पे जरूर पूछा जाता है, ये आपको करना होगा, कहोगे तो हम लिस्ट दे देंगे। तो पोरीफेरा की बात हो रही है, Sycon Scypha, Spongilla fresh water sponge और यू स्पंजिया को बोलते हैं बच्चों हम लोग बाथ स्पंज। देखिए 2009, 2011, 2021 में सवाल पूछा है। अगर थोड़ा एग्जामिनर आलसी टाइप होगा तो आपसे एग्जाम्पल पूछ के आगे बढ़ जाएगा, तो एग्जाम्पल अच्छे से याद रखना। ये मैचिंग देख लीजिए। चलिए थोड़ा सा आप लोग सॉल्व करिए। तो साइकान स्काइफा है, स्पंजिला बच्चों फ्रेश वाटर है, मेरी नहीं तो गलत हो गया। यू स्पंजिया बाथ स्पंज है बेटा, बिल्कुल सही बात है। स्पंजिला फ्रेश वाटर स्पंज है तो बिल्कुल सही बात है। और स्पंजिला बेटा है पोरीफेरा, ध्यान से सुनिएगा, ज्यादातर पोरीफेरा में एसिमेट्रिकल कंडीशन पाई जाती है, कुछ में रेडियल होती है। तो यहां पर क्या दिया, बाइलेटरल सिमेट्री गलत हो गया, तो कितने स्टेटमेंट सही हुए, 1 2 एंड 3, तो ऑप्शन आपका हो गया फर्स्ट। चलिए बच्चा लोग, अब फाइलम सिलेंट्रेटा, बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से। कुछ लोग बोलते हैं सिलेंट्रेटा, कुछ लोग बच्चों बेटा निडेरिया। देखो बेटा, जब बहुत प्रेशर का टाइम हो ना तो बहुत कूल हो जाना चाहिए। मुझे आपको पता है कि टाइम बहुत कम है, भड़बड़ करोगे सब गलती करोगे, जितना पढ़ो सॉलिड पढ़ो आराम से, इसीलिए हम भी आराम से करा रहे हैं।
कुछ लोग बेटा इसको सीलेंटेटा बोलते हैं। अब सीलेंटेटा क्यों बोलते हैं बच्चा? क्योंकि इसमें सीलेंट्रान कैविटी होती है, और सीलेंट्रान कैविटी को बेटा हम लोग बोलते हैं बच्चा मेरा प्यारे प्यारे डॉक्टर बनने वाले बच्चे लोग गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। गैस्ट्रो का मतलब गैस्ट्रिक ग्लैंड मतलब डाइजेशन, और वैस्कुलर का मतलब सर्कुलेटरी सिस्टम। कई बार बच्चों सवाल पूछा गया था single cavity both digestive and circulatory, that is Coelenterata. ठीक, तो कुछ लोग इसको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। अब कुछ लोग कहते हैं भाई इसमें एक सेल है जो animal kingdom में कहीं और है ही नहीं, स्टिंगिंग सेल, तो निडेरिया बोल दिया। अब क्वेश्चन है कि भगवान ने इनको ये दिया क्यों? क्योंकि खुद है सिलेंटेटा और खाते हैं आर्थ्रोपोडा, अपने से बड़े आदमी को खाओगे दिक्कत नहीं होगी। तो भगवान ने इनको स्पेशल सेल दिया जिसको बोलते हैं निमेटोसिस्ट, जो फूड कैप्चर में भी हेल्प करता है, एंकरेज में भी हेल्प करता है, ऑफेंस डिफेंस में भी हेल्प करता है। अब कुछ ऐसे भी निमेटोसिस्ट हैं जो लोकोमोशन में भी काम करते हैं। और बेटा सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ये ज्यादातर पाए जाते हैं टेंटिकल में, और टेंटिकल जो होता है ये हॉलो होता है, याद रखिए। तो एक्वेटिक पानी में भाई, अब देखिए यहां सिली मिस्टेक क्या होगी, ये मोस्टली मेरीन है, रेयरली मोस्टली में बहुत सवाल गलत होता है भैया, याद रखना, mostly marine, mostly marine, not always. Sessile मतलब फिक्स होते हैं, जैसा कि आप जानते हैं hydra case. Free swimming, free swimming भी होते हैं बच्चों, तो फिक्स भी होते हैं, फ्री स्विमिंग भी होते हैं। और सिमेट्री बच्चा इसमें कैसी होती है, radial. More than one plane से दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। निडेरिया नाम डेराइव किया गया निडोब्लास्ट से, cnidocyte, which contain stinging capsule, ठीक है, निमेटोसिस्ट टेंटिकल में पाए जाएंगे। Cnidoblast are use for anchorage, defence, capture. Locomotion में बेटा हेल्प करता है, आप इसको याद कर सकते हैं। और ये देखिए भैया, ये बंद रहता है, जैसे ही कोई शिकार आता है तैसे ये खुल जाता है ना, घूम देता है अपना ये सुई। कोई बात नहीं, ज्यादा नहीं जानना है, सीपीएमटी हम लोग बहुत पढ़ाते थे। तो अब एक चीज देखिए, एक सवाल का जवाब दीजिएगा कि सीलेंटेटा में माउथ कहां ओपन होता है, जवाब जरूर दीजिएगा तभी मुझे लगेगा। डाइजेशन कैसा होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर, इंट्रा सेलुलर की दोनों। और इसमें जो स्केलेटन होते हैं उनका आपको केमिकल कंपोजिशन बताना है, और उस सिलेंटेटा का नाम बताना है जो अम्ब्रेला शेप्ड होता है। ठीक, आपकी किताब में लिखा है, देख के आपको बताना पड़ेगा। चलिए अब सवाल देख लेते हैं। Coelenterata show alternation of generation. Plant में पढ़ा है दो जनरेशन एक के बाद एक आती है, गैमेटोफाइट के बाद स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट के बाद गैमेटोफाइट, और इसी को बच्चों हम लोग बोलते हैं अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। यहां पर alternation of generation sexual asexual phase के रूप में होता है। एक को बेटा बोलते हैं पॉलिप, दूसरे को बोलते हैं मेडुसा।
तो यहां पर कह रहे हैं Coelenterata show alternation of generation, ठीक है। In Coelenterata asexual generation is followed by sexual generation, ये भी बिल्कुल बात सही है और इसको एक्सप्लेन भी कर रहा है। तो पांचवें का बेटा आपका सही जवाब हो जाएगा if both reason and assertion are true and the reason is correct, explanation of the assertion. First phylum Coelenterata में फिर आ गया ये भाई। They are aquatic, mostly marine, sessile, free swimming, radially symmetrical, name Cnidaria derive from, ठीक है भाई। अब इससे एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फाइसेलिया बेटा पोर्तुगीज मैन ऑफ वार, एडेम्सिया बेटा होता सी एनिमोन, पिनुटेला बेटा होता सी पेन, गार्गोनिया होता सी फैन, मेनेंड्रिया होता ब्रेन कोरल। बहुत अच्छे से याद रखिएगा एग्जाम्पल। फिर से बोल देते हैं, सुन लीजिए। Physalia Portuguese man of war, Adamsia sea anemone, Pinnatella sea pen, Gorgonia sea fan, Menandria हो गया बच्चों ब्रेन कोरल। अब सवाल देख लीजिए, select the taxon mention that represent both marine and fresh water species. तो देखो बेटा सिफेलोकार्डेटा तो टोटली मेरीन होता है, इकाइनोडर्मेटा टोटली मेरीन होता है, टीनोफोरा भी मेरीन होता है, और निडेरिया जो होता है मोस्टली मेरीन होता है, फ्रेश वाटर भी होता है। तो एक सवाल का इसमें जवाब दीजिएगा, इसमें से किसमें पाई जाती है कोम प्लेट? जवाब दीजिएगा वीडियो सेक्शन में, और जवाब नहीं आएगा तो भैया वीडियो नहीं बनेगा। चलो ये मैचिंग देख लो भैया, क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ गए हम लोग, और सेवन की मैचिंग देख लीजिए। फाइसेलिया क्या भैया? Portuguese man of war. Limulus बेटा क्या है बच्चा? लिविंग फॉसिल। एनकाइलोस्टोमा बेटा क्या है? हुकवर्म। पिंक्टाडा बेटा क्या है? पर्लोइस्टर। आप मैचिंग खुद मिलाइए और जवाब खुद दीजिए। अब बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट फाइलम है प्लेटी हेलमिन्थीज। देखिए प्लेटी हेलमिन्थीज में क्या-क्या चीज पहले शुरू हुई, बहुत ध्यान सुनना। सबसे पहली बात बेटा यहां से ट्रिप्लोब्लास्टिक बॉडी ऑर्गेनाइजेशन शुरू हो जाता है। ट्रिप्लोब्लास्टिक बेटा अगर बोले तो एक गस्ट्रुला स्टेज होती है डेवलपमेंट में, तीन लेयर बनेंगी, एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मेसोडर्म। और ये प्लेटी हेलमिन्थीज शुरू होकर कार्डेटा तक होता है। भाई बॉडी जब कॉम्प्लेक्स बन रही थी तो पूरी फेरा सेलेंट्रा में भगवान ने दो जर्म लेयर बनाया, उससे पूरी बॉडी बन नहीं पाई, तो प्लेटी हेलमिन्थीज सोचा गया तीन लेयर। क्यों? बताया ना कि अब आर्गन ग्रेड और organ system grade body organisation होना है। क्लियर? इसलिए बन गई तीन जर्मिनल लेयर। रीजन एसर्शन में ये सब जानना बहुत जरूरी है। <clears throat> सबसे इंपॉर्टेंट बात बेटा, इसकी बॉडी डार्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होती है। चिपका दिया जाए किसी को, ऐसे कोई है, ऐसे कर दो, कमेंट करके बताओ डार्सो वेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी और कहां पढ़ा है एक प्लांट किंगडम में।
और उसमें आर्गन ऑफ अटैचमेंट क्या होता है ये भी बता देना, और किस ग्रुप को बिलोंग करता है ये भी बता देना। तो पहली हो गई ट्रिप्लोब्लास्टिक। अब फिर देखो, they are mostly endoparasite, mostly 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 mostly, not always. इतना मोटा रजिस्टर लेके रखोगे सवाल है गलत हो जाएगा, समझ रहे हो ना। पतली एनसीईआरटी, लेकिन ध्यान से देखो, मोस्टली है, not always, mostly endoparasite, found in animal including human being, flat worm bilaterally symmetrical बता दिया भैया। अब यहां पर बेटा देखो आर्गन लेवल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, इसीलिए तीन जर्मिनल लेयर बनी यहां पर। Hooks and suckers are present, ठीक है भाई, जो पैरासाइट होंगे। अब हुक्स और सकर हमेशा नहीं होंगे, पैरासाइट हम लोगों की बॉडी के अंदर है ना, चिपकने की कोशिश करेगा ना, इसके लिए बच्चों हुक्स और सकर दे दिए भगवान ने। आगे बेटा सम ऑफ देम एब्जॉर्ब, इसमें से कुछ डायरेक्ट बॉडी से न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और दूसरी बेटा एक इंपॉर्टेंट बात है कि यहां पर सबसे पहले एक्सक्रीटरी ऑर्गन स्टार्ट हो गया। याद रखिएगा, अगर सवाल पूछा जाए phylum with excretion without excretory organ, Protozoa, Porifera, Coelenterata. Platyhelminthes से सबसे पहले एक्सक्रीटरी ऑर्गन शुरू हुआ। और जब कोई चीज पहली बार आती है ना तो उसको लोग बहुत प्यार से कई नाम देते हैं। तो भैया इसीलिए लोगों ने कहा इसका नाम फ्लेम सेल, फ्लेम की तरह फिगर करता है, फ्लेम सेल। दूसरा बेटा इसका नाम है सोलेनोसाइट मेरे प्यारे बच्चों। और तीसरा नाम है बेटा प्रोटोनेफ्रीडिया, क्योंकि बाद में जाके नेफ्रीडिया बना। अब एनसीईआरटी बेटा किया क्या है, कहीं कहीं लिखा है specialised cell called flame cell, flame की तरह फ्लिकर करता है, help in osmoregulation and excretion. भैया कहीं केवल एक्सक्रीशन लिख दिया, दिल दिमाग में हमेशा बैठा लो, all excretory organs are osmoregulatory. जितने भी एक्सक्रीटरी ऑर्गन जहां भी पढ़ोगे वो एक्सक्रीशन के साथ साथ वाटर के अमाउंट को भी बैलेंस करेंगे। सेक्सेस आर नॉट सेपरेट. अब भाई इसका रीजन है, रटने से काम नहीं चलेगा, ये खुद ही पैरासाइट है, <laughs> दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है। हो सकता है होस्ट एक से ज्यादा कोई अलाउ ना करे, तो इससे भगवान से कहा देखिए साहब हम मेल फीमेल दोनों एक साथ नहीं रह पाएंगे तो क्या होगा। भगवान ने कहा जाओ बेटा तुम्हें बना देते हैं बाइसेक्सुअल। रीजन असर्शन के सवाल को सही करने के लिए ये सब समझना बहुत ज्यादा जरूरी है मेरे प्यारे बच्चों। पैरासाइट है, होस्ट हो सकता है दो को अलाउ ना करे, ना दे खाना पानी, क्या करेंगे? तो क्या हो गया बच्चा, ये बाइसेक्सुअल, याद रखिएगा।
फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा और डेवलपमेंट बहुत सारी लार्वल स्टेज होगी। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है बेटा, इसका एक मेंबर है प्लेनेरिया, बोलते हैं चाकू के धार के नीचे अमर, हाईएस्ट पावर ऑफ रीजनरेशन। बहुत रिसर्च हो रहा है कि हम लोग का हाथ कट जाए तो नया हाथ कैसे निकलेगा, प्लेनेरिया में ऐसा क्या होता है। टीनिया टेपवर्म हो गया, फैसियोला लीवर फ्लूक हो गया। थोड़ा सा बच्चों आपका ध्यान आकर्षित करना चाहेंगे, आपने ह्यूमन हेल्थ डिजीज पढ़ा होगा, जितने भी पैरासाइट है बॉडी के अंदर रहना, बहुत दूर जाना नहीं, सेंसरी ऑर्गन रिड्यूस होंगे, पका पकाया खाना मिल रहा है, डाइजेस्टिव रिड्यूस्ड होगा, मरने के चांसेस ज्यादा है, इसलिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कॉम्प्लिकेटेड होगा, सेक्स ऑर्गन के नंबर कम होंगे, लाइफ साइकिल कॉम्प्लिकेटेड होगी और लार्वल स्टेज पाई जाएगी, ठीक है ना। तो याद रखिएगा ये पैरासिटिक एडाप्टेशन है बच्चों। अब development through many larval stage, इसका मतलब इनडायरेक्ट हो गया, ये दोनों एग्जाम्पल बच्चों याद रखिएगा। चलिए बच्चा सवाल भी कर लेते हैं यहां पर। Read the following statement. Metagenesis किसका करेक्टर है भैया? सीलेंट्रेटा का, पॉलीप और मेडुसा के बीच में। इकाइनोडर्मेटा ट्रिप्लोब्लास्टिक सिलोमेट एनिमल बिल्कुल सही है। Round worm organ system level body organisation बिल्कुल सही हमने अभी बताया। कॉम्प्लेट प्रेजेंट इन टीनोफोरा, ठीक है भाई। हेल्प इन डाइजेशन नहीं होगा बच्चा, तो ये तो गलत हो गया मेरे बाबू। Water vascular system characteristics of Echinodermata, ये भी सही हो गया। तो क्या हो गया बच्चा? बी सी ई। तो ऑप्शन देख लीजिए कौन सा जाएगा, कौन सा क्वेश्चन है बेटा? एट, और एट का बच्चों आपका सही ऑप्शन हो गया थर्ड, बीसीई। चलो भैया, in animal including human being flatworms are bilaterally symmetrical, triploblastic acoelomate animal with organ level body organization, hooks and suckers are present. In the parasitic form, some of them absorb nutrient from the host. <coughs> कुछ नहीं, आगे पहले ही बता चुके बच्चों। देखो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, तेईस में, इक्कीस में, सत्रह में सवाल ये पूछा गया है। तो एसिलोमेट, ट्रिप्लोब्लास्टिक और हुक्स और सकर हमेशा नहीं, जो पैरासिटिक फॉर्म है। ये बेटा दोनों डायग्राम आपको बहुत अच्छे से देखना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। हो सकता है डायग्राम दे दे और आपसे पूछें कि किसका डायग्राम है। पेज नंबर 42 एनसीईआरटी 1। सवाल देख लीजिए बच्चों, bilaterally symmetrical acoelomate animals are exemplified by, तो बाइलेटरल सिमेट्री प्लेटीहेलमिन्थीज, एसिलोमेट दे दिया तो प्लेटीहेलमिन्थीज हो गया, काम खत्म।
टीनोफोरा डिप्लोब्लास्टिक है, रेडियल सिमेट्री है, एस्केहेलमिन्थीस स्यूडोसिलोमेट है, एनिलिडा ट्रू सिलोमेट है। Acoelomate triploblastic, acoelomate bilaterally symmetrical पूछा प्लेटीहेलमिन्थीस। एक बात और बेटा समझ लो, जैसे पढ़ते हो ना कि all vertebrates are chordate but all chordates are not vertebrate, उसी तरह आपने वहां पढ़ा था क्या, all seed bearing plant are heterosporous but all heterosporous are not seed bearing. उसी तरह से बच्चा याद रखिएगा, जहां भी वर्म का नाम होगा वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होंगे। All worms are triploblastic but all triploblastic are not worm. इसका मतलब प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा में वर्म नाम का कोई एनिमल आपको नहीं मिलेगा। क्यों शैलेंद्र सर? शैलेंद्र सर सामने खड़े, सही बोल रहे हैं? Sensory organ like antenna, eyes, compound and simple. Statocyst बेटा बैलेंसिंग ऑर्गन होता है फाइलम आर्थ्रोपोडा में। और बच्चों यहां पर है मैल्पीघियन ट्यूब्यूल। अब आपसे यहां पर क्या सिली मिस्टेक होगी, ध्यान से सुनिएगा। रात भर जग के जाओगे, टेंशन में होगा, हाय राम इस बार भी नहीं हुआ तो क्या होगा, लोग क्या कहेंगे, लोग हमें जीने नहीं देंगे। रात में सो के जाना, वीडियो में जो बता रहे हैं इसको ध्यान सुनते जाओ। ये लेक्चर नहीं है, ये करेक्शन है, ये सिली मिस्टेक को दूर करने का तरीका बाबू। और ये हम इसलिए नहीं बता रहे ना हमें कुछ आता है, हमने जो सीखा बच्चों सीखा। पेपर दे के आते हैं, गलती करते ही बताते हैं सर गलती हो गई, सिली मिस्टेक हो गई। आपसे ना हो बाबू, इतनी बार हमने बोला फॉर्म फिल करने में ये सावधानी रखो, अब सर गलती हो गई, तब नहीं देखेंगे, तब वीडियो फटाफट बढ़ाएंगे, एक मिनट देखा बढ़ा दिया, करना नहीं ये बता रहे, खूब ध्यान से देखना वीडियो। मैल्पीघियन ट्यूब्यूल, तो बच्चा यहां पर एक सवाल गलत होगा, मैल्पीघियन बॉडी आ जाएगा तो गलत कर लोगे। Malpighian tubule, Malpighian corpuscles, Malpighian body, ध्यान से सुनना। नेफ्रॉन में आपने देखा होगा ये बोमन कैप्सूल, ये देखा होगा ग्लोमेरुलस, दोनों को मिला के बोलते हैं Malpighian body. Malpighian tubule excretory organ है बच्चों आर्थ्रोपोडा में, but not in all Arthropoda, याद रखिएगा ग्रीन ग्लैंड भी होती है आर्थ्रोपोडा में। कॉस्मोपॉलिटन फाइलम है, हैबिटेट के हिसाब से चेंज होगा इसमें respiratory organ on the basis of availability of the oxygen कहां से मिल रहा है। एक बेटा यहां और कंफ्यूजन होता है, जब कॉकरोच आप पढ़ते हो ना तो हिपैटिक सीका और मैल्पीघियन ट्यूब्यूल में कंफ्यूजन हो जाता है। तो याद रखिएगा हिपैटिक सीका डाइजेशन में हेल्प करेगा, तो पहले डाइजेशन होगा तो ये फोर गट और मिड गट के बीच में होगा, और बेटा मैल्पीघियन ट्यूब्यूल जो होगा ये मिड गट और हाइंड गट के बीच में होगा, एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर होगा। अब इसमें नहीं लिखा है कि ये एक्सक्रीशन और ऑस्मोरेगुलेशन दोनों करता है, ये भी दोनों करता है, अंडरस्टूड है, ध्यान से समझ लीजिए। दे आर मोस्टली डाइसियस। भैया क्या दिक्कत है, उड़ उड़ के जा रहे हैं, और इसीलिए तो भैया इनका डेवलपमेंट ज्यादा हुआ, वेरिएशन हुआ, यूनिसेक्सुअल हुए।
They are mostly dioecious, mostly है भैया यहां भी, not always. Fertilisation usually internal, मतलब एक्सटर्नल भी होता होगा, मोस्टली ओवीपेरस है, जबकि इसके कुछ मेंबर विविपेरस भी होते हैं। बहुत हम लोग पढ़ाते हैं विविपेरस, आपको विविपेरस आर्थ्रोपोडा पता हो तो कमेंट करके बता देना, हम भी जान जाएंगे। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर हम लोग 10 देख लेते हैं। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया है, पहला दिया Malpighian tubules are excretory organ in all Arthropoda. यहाँ खेल हो गया, हमने कहा था मोस्टली रेयरली देखते रहना, तो ये तो गलत हो गया। दूसरा स्टेटोसिस्ट, बेटा आपको पता है बैलेंसिंग ऑर्गन रेस्पिरेटरी होगा नहीं, मतलब दोनों स्टेटमेंट क्या है बच्चों, इनकरेक्ट। तो पहला ही ऑप्शन मिल गया, बोथ स्टेटमेंट आर इनकरेक्ट। चलिए अब आ गया ये पैराग्राफ, ये है Echinodermata. The most distinctive feature of Echinodermata is presence of water vascular system. रात भर जग के जाओगे तो वाटर वैस्कुलर सिस्टम तुमको दिखेगा कैनाल सिस्टम, और बाबू बच्चा ये सवाल हो जाएगा गलत, और जो बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं उनका सवाल गलत नहीं होगा। पांच बार बोलो water vascular, water vascular, Echinodermata, canal system, Porifera, canal system, Porifera. Which help in, कहां कहां काम करता है बच्चों? Help in locomotion, capture and transport of food, respiration. और बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यहां पर तो बायो का रूल फेल हो गया, प्लेटी हेलमिन्थीज बना एक्सक्रीटरी ऑर्गन हर जगह कॉम्प्लेक्स होता गया, लेकिन यहां पर एब्सेंट हो गया। बहुत इंपॉर्टेंट बात है। पहली बात कैनाल सिस्टम, दूसरी बात स्पाइनी स्किन, तीसरी बात change in symmetry bilateral to radial, अगली बात एक्सक्रीटरी सिस्टम एब्सेंट हो गया बाबू। सेक्सेस सेपरेट होते हैं, रिप्रोडक्शन सेक्सुअल है, फर्टिलाइजेशन यूजुअली एक्सटर्नल है। ये भाई बड़ी खतरनाक लाइन है, समझ लो, ये फिजिक्स के मैकेनिक्स है, not always, usually. Development indirect with free swimming larva, कोई दिक्कत नहीं। अब एग्जाम्पल हो सकता है आपसे केवल एग्जाम्पल पूछ ले, Asterias starfish, Echinus sea urchin, Antedon sea lily, Cucumaria sea cucumber, Ophiura brittle star. आंख बंद करके लगा लो वीडियो, फिर से याद करो। Asterias starfish, Echinus sea urchin, Antedon sea lily, Cucumaria sea cucumber, Ophiura brittle star. एक बार और सुनो, Asterias starfish, Echinus sea urchin, Antedon sea lily, Cucumaria sea cucumber, Ophiura brittle star. और 2017 का सवाल है बच्चों, पेज नंबर 45 की लाइन है। चलिए सवाल देख लेते हैं। The most distinctive feature of phylum आ हा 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 आ गया कैनाल सिस्टम, लो हो गई कहानी ना, यही अनुभव है भैया। इन एस्ट्रियास कैनाल सिस्टम, फिर गड़बड़ हो गया। चलो हम कैनाल सिस्टम कुछ देखेंगे नहीं, कहीं देखे भैया। 11, बोथ स्टेटमेंट आर इनकरेक्ट, तो 11 का भी मेरे प्यारे बच्चों क्या सही हो गया, फर्स्ट।
अब this phylum is worm like. अब यहाँ पर बेटा थोड़ी इवोल्यूशन की बात बताएंगे, रीजन एसर्शन के लिए कंसेप्ट होगा, और हमें लगता है कि ये बात हो रही है हेमी कार्डेटा के लिए। क्यों शैलेंद्र सर? हाँ। हेमी, हेमी का मतलब हाफ, आधा कार्डेट। तो पहले बच्चों क्या खास बात थी कि इसको हम लोग पहले रखे थे कार्डेटा में, अब हम लोगों ने सेपरेट फाइलम में रख दिया। और एक इंपॉर्टेंट बात है कि इनके कॉलर रीजन, जो नेक वाला रीजन होता है, उसमें रूडिमेंट्री नोटोकार्ड होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं स्टोमोकार्ड। ठीक, अब सुनो बहुत ध्यान से, हेमी कार्डेटा समझो भैया, समझो, भगवान ने ऐसी बॉडी बनाई। यूरोकार्डेटा, सिफेलोकार्डेटा, भगवान ने जब प्रयोग किया ना तो बड़ा सोच समझ के किया बाबू। उनको कार्डेट बनाना, नोटोकार्ड बनाना था, तो पहले इनको दिया कि अबे ऊपर रखो, छोटा दिया, जैसे होता है ना तवे में तेल डालते छन्न हो जाता है, डाल के देखा रूडिमेंट्री खत्म। अब थोड़ी भगवान ने कोशिश की, काम तो सही है यार। अब आए यूरोकार्डेटा में, तो <clears throat> नोटोकार्ड जो दिया ये पोस्टीरियर साइड में दिया, ठीक, ये भी परसिस्टेंट नहीं होता। अब भगवान को पूरा समझ में आ गया कैसे करना भाई। अब सिफेलोकार्डेटा आया और इसमें नोटोकार्ड पूरा नीचे से ऊपर तक और परसिस्टेंट हो गया। और जब एक्सपेरिमेंट सफल हुआ तो आगे लो नोटोकार्ड, नोटोकार्ड, क्योंकि बाद में तो बनाना था उनको वर्टिब्रल कॉलम, भगवान को यही वर्टिब्रल कॉलम में कन्वर्ट हो गया। तो ये तीनों चीजें याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। हेमी कार्डेटा में रूडिमेंट्री कॉलर रीजन में बहुत टेम्परेरी, सिफेलोकार्डेटा, यूरोकार्डेटा में टेल रीजन में टेम्परेरी, और फिर सिफेलोकार्डेटा में ये हो गया परसिस्टेंट। तो यहाँ बेटा this phylum consist of small group of worm like marine animal with organ. Organ system तो होगा ही भाई, क्यों बार बार भाई इन्होंने एनसीईआरटी में इतनी लाइनें बढ़ा दी। ठीक है, बच्चों को हमारे याद है एसके हेलमिन्थीस सब होगा आर्गन सिस्टम लेवल, खत्म काम। दे आर बाइलेटरल सिमेट्री जानते हैं बच्चे, ट्रिप्लोब्लास्टिक तो प्लेटी हेलमिन्थीस बाद होगा ही, सिलोमेट एनिलिडा के बाद होगा ही, body cylindrical and is composed of, ठीक है लाइन पढ़ लेना। Radial symmetry is not found in, कहते हैं रेडियल सिमेट्री किसमें नहीं होगी, सिलेंट्रेटा में होती है, एडल्ट इकाइनोडर्मेटा में होती है, टीनोफोरा में भी होती है, हेमिकार्डेटा में कैसी होती है, बाइलेटरल। और अगर पूछा जाए लार्वल स्टेज में इकाइनोडर्मेटा में तो बताओगे बाइलेटरल, या हेमिकार्डेटा में बाइलेटरल, यहां पर रेडियल, यहां पर रेडियल एडल्ट में लेकिन, और यहां पर भी रेडियल।
अब भाई <clears throat> बना दिया भगवान ने, अब नोटोकार्ड रहेगा भैया, ठीक। हम लोग चलते हैं मछली की तरफ, और ये फिश जिसकी बॉडी है कार्टिलेज की, और यही वाला कार्टिलेज हम लोग को यहाँ पे, यहाँ पे है। Animal belong to phylum Chordata are fundamentally characterized by presence of notochord. ठीक है भाई, notochord, dorsal hollow nerve cord, hollow है ये पीछे, उसी से वर्टिब्रल कॉलम बना। Paired pharyngeal gill slits, these are bilaterally. भाई प्लेटी हेलमिन्थीस की बात तो बाइलेटरल हो ही गया, लो यहाँ पर प्लेटी से करेक्टर आ गया। ट्रिप्लोब्लास्टिक ये भी करेक्टर प्लेटी से आ गया। सीलोमेट ये करेक्टर बेटा एनिलिडा से आ गया। आर्गन सिस्टम लेवल ये करेक्टर एस्केहेलमिन्थीस से आ गया। They possess post anal tail and close circulatory system. 11 9 21 और एनसीईआरटी 1 पेज नंबर 46 से ये लाइन ली गई जहां सवाल पूछा गया है। कार्डेटा का करेक्टर है नोटोकार्ड होते हैं, डार्सल हालो नर्व कार्ड है, पेयर्ड फेरेंजियल गिल स्लिट्स है, और बाकी बाइलेटरल सिमेट्री हो गई, ट्रिप्लोब्लास्टिक हो गया, सिलोमेट एनिमल हो गया, organ system level body organisation हो गया बच्चों। चलिए अब ये सवाल देख लेते हैं। रेफरेंस टू कार्डेट, जरा आप लोग भी करिए कुछ काम, दीजिए जवाब। क्वेश्चन नंबर 13, पहला दिया presence of mid dorsal solid, नहीं भाई हालो, गलत। Presence of close circulatory system, तो ये तो बात सही है। Presence of paired pharyngeal gill slits, ये भी सही है। प्रेजेंस ऑफ डार्सल हार्ट, नहीं देखो साहब भाई बात सुन लो भैया, वेंट्रल हार्ट ठीक है ना, फोर चैम्बर्ड हार्ट कहां यहां है ना, तो ventral heart. Triploblastic pseudocoelomate animal, chordate के लिए पूछ रहे हैं भैया, तो ये तो एस्केहेलमिन्थीस करेक्टर, ये भी गलत, तो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये वाला गलत हो गया, बी और सी सही हो गया। देख लीजिए बी और सी कौन है। 13 बताओ क्या होगा भैया, ठीक तो है। चौथा देखिए जो हमने बताया था आपको, सब फाइलम यूरोकार्डेटा, और ये सवाल बच्चा पूछा गया, ये देखिए पवन जी ने स्लाइड बनाई, ये क्या कर दिया भैया, ये ईयर नहीं दिख रहा है, ठीक है, 2001, 2021, 2014। सब phylum Urochordata and Cephalochordata are often referred as Protochordata, दोनों को मिला के प्रोटोकार्डेटा। तो प्रोटोकार्डेटा को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, Urochordata, Cephalochordata, and are exclusively marine, मतलब इकाइनोडर्मेटा की तरह केवल मेरीन वाटर में पाए जाएंगे। Urochordata notochord is present in larval tail, larval tail में पाया जाता है भैया। While in Cephalochordata it extend from head to tail region and persistent throughout life. देखो हेमिकार्डेटा बिल्कुल रूडिमेंट्री, कॉलर रीजन में खत्म हो गया।
इतना ज्यादा वेस्टिजियल हुआ, खत्म हो गया, झलक दिखा के चला गया कि बाद में उसको कहा अरे हटाओ ये कार्डेट नहीं, इसको सेपरेट फाइलम बताओ नॉन कार्डेट में, ठीक। इसके बाद भगवान ने दूसरा एक्सपेरिमेंट किया यूरोकार्डेटा में, कहां पर बच्चों टेल रीजन में, और केवल लार्वल टेल में पाया जाता है। और जब भगवान को समझ में आ गया तो लो परमानेंट दे दिया सिफेलोकार्डेटा। तो अगर सवाल यहां पर बन जाए कि वो कौन सा ग्रुप है जिसमें हेड टू टेल रीजन में persistent throughout their life notochord पाई जाती है, तो सबसे पहले परमानेंट नोटोकार्ड का फॉर्मेशन हुआ सिफेलोकार्डेटा, सिफेलिक रीजन ऊपर वाला। तो याद रखिएगा इवोल्यूशन का ट्रेंड हेमिकार्डेटा, फिर उसके बाद यूरोकार्डेटा, फिर सिफेलोकार्डेटा। चलो बच्चा लोग सवाल भी देख लेते हैं, चलिए थोड़ा आप लोग भी सॉल्व करिए। Question number 14, subphylum Urochordata are exclusively marine, notochord present in larval tail only but in adult Urochordata, but not absent in adult Urochordata. बिल्कुल सही बात है। तो पहली बात तो सही लग रही है और दूसरी बात भी सही है। अब उसको एक्सप्लेन कर रहा है कि नहीं। देखो अगर वो मेरीन है ना तो उसके बॉडी के स्ट्रक्चर से रिलेटेड कोई चीज बतानी चाहिए, ये नोटोकार्ड का रीजन नहीं है बेटा। तो बात तो दोनों सही है, एसर्शन तो सही है, रीजन उसका गलत होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर हो गया 14, both A and R are correct but R is not correct explanation of A, ठीक। तो बच्चों अब कार्डेट का दूसरा ग्रुप है जिसको, अ, हम लोग कॉन्ड्रिक्थिस बोलेंगे, जिसकी बॉडी जो होती है उसमें स्केलेटन कार्टिलेज का बना होता है, और यहाँ भी नोटोकार्ड परसिस्टेंट होगा बच्चों, गिल स्लिट सेपरेट है लेकिन यहाँ पर ओपरकुलम नहीं है, याद रखिएगा। आगे कॉम्प्लिकेशन होगा जब हम लोग बच्चों जाएंगे ऑस्टिक्थिस में तो वहां पर बच्चों ओपरकुलम पाया जाएगा। The skin is tough containing minute placoid scale, teeth are modified placoid scale. इनमें से बेटा कुछ में इलेक्ट्रिक आर्गन होते हैं और ये इलेक्ट्रिक आर्गन बेटा टारपीडो में है, कुछ में पॉइजन स्टिंग है ट्राइगन में। They are cool blood animal, they are called as poikilothermal. अब ये ध्यान से देख लेना, electric organ torpedo, poison sting trygon, poikilothermal. बेटा पोइकिलोथर्मल वो होते हैं जिनके बॉडी का टेम्परेचर इन्वायरमेंट के हिसाब से बदलता रहता है, इनको हम लोग बेटा कोल्ड ब्लडेड भी बोलते हैं, इनको बेटा हेट्रोथर्मल भी बोलते हैं। और बर्ड्स और मैमल बेटा उनको वार्म ब्लड बोलते हैं, उनको आइसोथर्मल भी बोलते हैं, और बेटा उनको एंडोथर्मल भी बोलते हैं।
और इसीलिए बेटा आपको बर्ड्स और मैमल हर सीजन में दिखाई देंगे। तो ये बेटा यहाँ पर एग्जाम्पल याद रखिएगा। दूसरी बेटा एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर छूट रही है, इसमें बेटा एयर ब्लैडर जो होता है ना, एयर ब्लैडर, ये एयर ब्लैडर बेटा एब्सेंट होता है। और यहाँ भी बच्चों एक गलती हो जाती है आपसे, याद रखिएगा, air bladder air sac, air bladder air sac, air bladder air sac. Air sac birds में होता है, एयर ब्लैडर फिशेज में होता है, और ये भी आस्टिक्थिज में होता है, कॉन्ड्रिक्थिज में नहीं होता। चूंकि एयर ब्लैडर नहीं होता इसलिए इनको कॉन्स्टेंटली स्विम करना पड़ता है बच्चों। चलिए तो इलेक्ट्रिक आर्गन, चलिए जरा सा सवाल सॉल्व करिए, दूसरा सवाल भी देख लीजिए, आराम से सॉल्व करिए जरा। 16 क्वेश्चन, टाइम दे रहे हैं बच्चों आपको। Members of Chondrichthyes swim constantly to avoid sinking, बिल्कुल सही है भाई, क्योंकि एयर ब्लैडर होता नहीं, चलो दे दिया। In member of Chondrichthyes air bladder is absent, तो दोनों बातें सही हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा 4, both A and R are correct and R is the correct explanation of A, fourth option. चलो भैया पक्षी की तरफ आ गए, हवा में उड़ने के लिए। हवा में उड़ने के लिए बॉडी का वेट कम होना चाहिए, तो इसलिए न्यूमेटिक बोन होती है, टीथ भी एब्सेंट हो जाता बच्चों। Digestive tract of bird has additional chamber, crop and gizzard. अगर बच्चों आपको याद हो तो क्रॉप और गिजर्ड ये कॉकरोच में भी पाया जाता है। Heart is completely four chambered, याद रखिएगा। फिशेज में 2 चैम्बर, एम्फीबियंस में 3, रेप्टाइल में 3 and half, crocodile, alligator, birds और मैमल में 4 चैम्बर्ड हार्ट होते हैं। क्यों भगवान ने 4 चैम्बर्ड हार्ट दिया? इससे बेटा इफिशियंसी बढ़ जाती है बॉडी के एक्टिविटी की। प्योर इंप्योर ब्लड सेपरेट होते हैं, हवा में उड़ना था, एनर्जी ज्यादा चाहिए, इसलिए कहा भाई प्योर इंप्योर ब्लड अलग हो जाओ। They able to maintain constant body temperature, इसलिए बेटा ये वार्म ब्लड हो गए। रेस्पिरेशन बेटा यहाँ पर लंग्स के द्वारा होता है, एयर सैक से कनेक्टेड होते हैं, ओविपैरस होते हैं बेटा, डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है। इसका एग्जाम्पल जानते हैं, कौआ हो गया आपका, पिजन हो गया आपका, पैरट हो गया आपका, पीकॉक हो गया आपका, पेंगुइन हो गया आपका, वल्चर हो गया आपका। चलिए इसके बाद बच्चों आ जाइए, ये क्वेश्चन नंबर 17 जरा सा सॉल्व करिए। स्टेटमेंट का सवाल है, neophron able to maintain cause, क्या है भैया ये बर्ड है ना, और ये भी बर्ड है, तो यहां पर air sac connected lung supplement respiration, nephron neophron are able to maintain constant body temperature, ये भी सही है, दोनों चीजें सही है, तो both statement 1 and 2 are correct. ठीक, चलिए भाई यहां पर देख लीजिए, which of the following animal digestive tract has additional chamber, crop and gizzard. तो इसका मतलब ये होना चाहिए या तो कॉकरोच है या तो बर्ड हो जाए, सारा बर्ड होना चाहिए। तो ये क्या है भाई, बुफो एम्फीबिया गलत हो गया, ये ब्लेनोप्टेरा गलत हो गया, मैमल का मेंबर है, ये रेप्टाइल का मेंबर है, ये भी गलत हो गया, ये फिश का मेंबर है, ये भी गलत हो गया, क्रोकोडाइल रेप्टाइल हो गया, ये ऑप्शन भी गलत हो गया। यहां पर कैमेलियन दिए, रेप्टाइल का मेंबर ये गलत हो गया, तो इसका मतलब यही सही होगा, बर्ड का मेंबर आप खोजना था। Which of the following organism bears hollow and pneumatic bone? कोई बर्ड्स होनी चाहिए भैया, हेमीडैक्टाइलस है नहीं, मैक्रोपस है नहीं, और इंथोरिंकस है नहीं। अब हम लोग आ गए प्रोटोजोआ से पढ़ते पढ़ते अपने बारे में पढ़ने के लिए आ गए, तो अपने बारे में बताने की क्या जरूरत है, अपना करेक्टर को देख, देख लीजिए, जो हमारा करेक्टर है वही मैमल का करेक्टर है। तो सबसे पहली बात है they are variety of habitat. सुनो मत रटो, जैसे घर में छोटा बच्चा कहीं भी रह सकता है ना, ऐसी कोई भी जगह नहीं है जहाँ घर में छोटा बच्चा न जाए। Animal kingdom का सबसे छोटा बच्चा है मैमल, ठीक। और छोटा बच्चा ही तोड़ फोड़ करता है तो नेचर को डिस्ट्रॉय भी सब मैमल ही कर रहे हैं ज्यादातर हम लोग, उसमें भी सबसे छोटे हम लोग हर जगह पाए जाते हैं। या होता हाँ, यहाँ होता हाँ, कोई ऐसी जगह जहाँ मैमल ना पाया जाता, खत्म हो गई बात। तो polar ice cap, desert, mountain हर जगह पाया जाएगा, खत्म हो गई बात। Most of them adapted to fly, चमगादड़ हो गया, लिव इन वाटर फेल हो गया। मोस्ट यूनिक करेक्टर, वैसे मैमल के बहुत सारे करेक्टर हैं, यूनिक करेक्टर है मेमोरी ग्लैंड। एक बार सवाल पूछा गया था mammary gland is character of, बच्चों ने लगा दिया फीमेल मैमल, नहीं भाई मेमोरी ग्लैंड दोनों जगह है। अब अगर सवाल फीमेल मैमल ही लगाना है तो सवाल की लैंग्वेज होगी फंक्शनल मेमोरी ग्लैंड। ये छोटी छोटी चीजें गलत हो जाती है भैया, खूब बड़ी बड़ी चीजें पढ़ते हो फिर कहते हो हाय राम ये क्या हो गया। तो पेपर के बाद ये देखो हाय राम ये क्या हो गया, इसलिए वीडियो ध्यान से देखो। तो मेमोरी ग्लैंड यूनिक कैरेक्टर है, दोनों में होगा, लेकिन फंक्शनल मेमोरी ग्लैंड पाया जाएगा फीमेल मैमल में। By which the young one हम लोग जानते हैं, they have two pairs of limb, भैया ये भी लिम्ब है ये भी लिम्ब, हाथ नहीं पता चला, ठीक है ना, four limb hind limb, adapted for walking, running, climbing, burrowing, swimming and flying, ठीक है। क्वेश्चन देख लो बाबू, the most unique mammalian character in mammal is presence of mammary gland. Unique देखो, लिम्स भी है, फ्लाई भी करता है, स्विमिंग भी करता है, लेकिन मोस्ट यूनिक कैरेक्टर होगा मेमोरी ग्लैंड। और इस तरह से बच्चों ये खत्म हो रहा है। आप बहुत अच्छे से इस वीडियो को देख रहे हो। मेरी कोशिश इसमें ये, खूब आपने पढ़ा होगा कि जहां जहां गलती होती है उसको हम आपको सुधारें। वीडियो कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस तरह से पहली यूनिट बच्चों पूरी आपकी कंप्लीट हो गई। अब आपको 10 मिनट में पूरा चैप्टर रिकैप करा देते हैं, आप ध्यान से सुन लीजिए। चलिए चलो बच्चा पार्टी, तो हम लोग रिकैप कर लेते हैं 5 मिनट में, कान में लगा के ध्यान से सुन लीजिए। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में cellular grade Porifera, tissue grade Coelenterata Ctenophora, organ grade Platyhelminthes, organ system grade Aschelminthes to Chordata.
Digestion is incomplete in Coelenterata and Platyhelminthes, complete Aschelminthes to Chordata. Excretory system start हुआ प्लेटीहेलमिन्थीज से। सर्कुलेटरी सिस्टम बच्चों ओपन होता आर्थ्रोपोडा, मॉलस्का, इकाइनोडर्मेटा, हेमिकार्डेटा में और क्लोज होता है एनिलिडा और कार्डेटा में। एसिमेट्रिकल बॉडी होती है पोरीफेरा की, रेडियली सिमेट्रिकल होती है सीलेंटेटा, टीनोफोरा, इकाइनोडर्मेटा की एडल्ट की, बाइलेटरल होता है प्लेटीहेलमिन्थीज टू कार्डेटा और लार्वा में इकाइनोडर्मेटा के पाई जाती है symmetry bilateral. Embryonic layer diploblastic बेटा होगा सिलेंटेटा, टीनोफोरा, ट्रिप्लोब्लास्टिक होगा प्लेटीहेलमिन्थीज टू कार्डेटा। ये एम्ब्रियोनिक लेयर क्या होती है बच्चों? अगर एक्टोडर्म एंडोडर्म होगा तो डिप्लोब्लास्टिक, तीनों होगा तो ट्रिप्लोब्लास्टिक। बॉडी कैविटी देख लेते हैं बेटा, acoelomate Platyhelminthes, pseudocoelomate Aschelminthes और सिलोमेट होगा बच्चों एनिलिडा। मेटामेरिक सेगमेंटेशन बेटा, मेटामेरिक सेगमेंटेशन का मतलब होता है when segmentation is both external and internal. और मेटामेरिक सेगमेंटेशन स्टार्ट हुआ था एनिलिडा से। याद रखिएगा टीनिया सोलियम में भी सेगमेंट होता है लेकिन स्यूडो मेटामेरिक होता है। तो metameric segmentation Annelida, Arthropoda and Chordata. Notochord बेटा पूरी, नोटोकार्ड बेटा एब्सेंट होगा आ, पोरीफेरा से लेके इकाइनोडर्मेटा तक, और नोटोकार्ड प्रेजेंट हुआ कार्डेटा में। आ, इसकी एक झलक आएगी हेमिकार्डेटा में, यूरोकार्डेटा में टेल रीजन में टेम्परेरी, और बाद में बेटा सिफेलोकार्डेटा में परसिस्टेंट। ये तो बेटा जनरल पॉइंट थे। अब फाइलम पोरीफेरा में आते हैं। मेंबर्स को हम लोग स्पंज बोलते हैं। वाटर कैनाल सिस्टम पाया जाता है। याद रखिएगा वाटर वेस्कुलर सिस्टम यहाँ पे नहीं होगा और कैनाल सिस्टम हेल्प करेगा food gathering, respiratory exchange, removal of waste. इसकी सेंट्रल कैविटी को स्पंजोसील बोलेंगे, क्वानोसाइट से लाइंड होगा। अगर स्पंज की क्वानोसाइट सेल को हटा देंगे, आस्टिया पे वैक्स लगा देंगे, स्पंज की डेथ हो जाएगी। और बेटा इसका इंपार्ट, इसके एग्जाम्पल है Sycon scypha, Spongilla fresh water sponge, Euspongia bath sponge. इसके बाद बच्चों हम लोग चलते हैं फाइलम सिलेंटेरा की तरफ, जिसको निडेरिया बोलते हैं। स्टिंगिंग सेल की वजह से निडेरिया में बेटा मेरीन और फ्रेश वाटर दोनों होते हैं। नीडोब्लास्ट को नीडोसाइट बोलते हैं, जिनमें स्टिंगिंग कैप्सूल पाया जाता है और ये टेंटिकल्स में पाए जाते हैं ज्यादातर। इसके बाद बेटा इसका जो स्केलेटन होता है कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है बेटा। बॉडी में दो पार्ट होते हैं ज्यादातर, एक फेज होता है पॉलिप, दूसरा होता है मेडुसा। पॉलिप बेटा होता है हाइड्रा एडेम्सिया, मेडुसा होता है अरेलिया जेलीफिश। मेटाजेनेसिस बेटा अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है, ये ओबिलिया में पाया जाता है। पॉलिप से एसेक्सुअली मेडुसा बनता है और मेडुसा से सेक्सुअली बेटा पॉलिप बनता है। पॉलिप बेटा सेसाइल सिलिंड्रिकल होता है, मेडुसा बेटा अम्ब्रेला फ्री स्विमिंग होता है। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं बच्चों, तो Physalia Portuguese man of war, Pinnutella sea pen, Adamsia sea anemone, Gorgonia sea fan और मिलेंड्रिया बेटा ब्रेन कोरल होता है। फाइलम टीनोफोरा के बेटा आगे बढ़ते हैं।
तो कॉमनली बेटा सी वालनट कॉमजेली होता है, एक्सक्लूसिवली मेरीन होते हैं। बॉडी में eight external rows of ciliated comb होता है। Plate fish help in locomotion, bioluminescence पाया जाता है, लाइट एमिट करते हैं। एग्जाम्पल है बेटा प्लूरोबैंकिया एंड टीनोप्लेना। इसके बाद बच्चों चलते हैं फाइलम प्लेटी हेलमिन्थीज में। बॉडी इनकी डार्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होती है, इसलिए इनको हम लोग फ्लैट वर्म बोलते हैं। स्पेशलाइज सेल फ्लेम सेल होती है, एक्सक्रीशन में काम करेगी। बाईलेटरल सिमेट्री यहीं शुरू हुई, ट्रिप्लोब्लास्टिक यहीं शुरू हुआ, एसिलोमेट होता है। प्लेरिया में बेटा हाईएस्ट पावर ऑफ रीजनरेशन होता है, टीनिया टेपवर्म है, फैसियोला लीवर फ्लूक है। फाइलम एस्केहेलमिन्थीज की तरफ बेटा चलते हैं तो बॉडी सर्कुलर होती है क्रॉस सेक्शन में, इसलिए राउंड वर्म बोलते हैं। एलिमेंट्री कैनाल बेटा कंप्लीट होती है, वेल डेवलप्ड मस्कुलर फेरिंग्स पाई जाती है। एनिमल डाइसियस होते हैं, मेल फीमेल अलग होते हैं। एक्सक्रीटरी ट्यूब बेटा बॉडी वेस्ट को रिमूव करता है एक्सक्रीटरी पोर के द्वारा। फीमेल बेटा बड़ा होता है, मेल छोटा होता है, ये हर जगह है। एस्केरिस बेटा राउंड वर्म है, वुचुरेरिया फाइनल वर्म है, एनकाइलोस्टोमा हुक वर्म होता है। फाइलम एनिडा बेटा चलते हैं तो मेटामेरिक सेगमेंटेशन है, एक्सक्रीशन ऑस्मो रेगुलेशन दोनों नेफ्रिडिया करते हैं, लॉन्गिट्यूडनल सर्कुलर दोनों मसल लेयर हेल्प पाई जाती है जो लोकोमोशन में हेल्प करेगी। एक्वेटिक एनिमल में बेटा लेटरल अपेंडेज होते हैं जिनको पैरापोडिया बोलते हैं। अर्थवर्म में सीटा लोकोमोशन में हेल्प करता है। नेरीज बेटा डाइसियस है, फेरेटिमा हिरुडेरिया मोनोइसियस है, और हेरुडिना को बेटा हम लोग बोलते हैं हिरुडेरिया को ब्लड सकिंग लीच, और बेटा फेरिटिमा को हम लोग बोलते हैं अर्थवर्म। तो बच्चों हम लोग चलते हैं फाइलम आर्थ्रोपोडा की तरफ। जैसा कि जानते हैं आर्थ्रो का मतलब ज्वाइंटेड, आर्थ्रो का मतलब ज्वाइंटेड, पोडा का मतलब अपेंडेजेस। बहुत सक्सेसफुल फाइलम है बच्चों। और एक सवाल पूछा जाता है मटेरियल ऑफ मेनी यूज, जिसको बोलते हैं काइटिन। लार्जेस्ट फाइलम है बच्चों। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, अगर पूछा जाए हाईएस्ट नंबर ऑफ स्पीसीज तो आर्थ्रोपोडा लगाएंगे, हाईएस्ट नंबर ऑफ इंडिविजुअल तो प्रोटोजोआ लगाएंगे। बॉडी बेटा कवर्ड होता है काइटिनस एक्सोस्केलेटन से, ज्वाइंटेड अपेंडेजेस है बच्चों। Respiration gill, book gill, book lung, tracheal system से होता है। तो याद रखिएगा कि टाइप ऑफ रेस्पिरेटरी ऑर्गन बहुत ज्यादा वेरिएबल होते हैं। सेंसरी ऑर्गन बेटा इसमें एंटीना होता है, आई होता है, सिंपल कंपाउंड दोनों आई होते हैं। स्टेटोसिस बैलेंसिंग ऑर्गन है बच्चों, एक्सक्रीशन मेल्पिगियन ट्यूबुल के द्वारा होता है, जो मिडगट हाइंडगट के बीच में होता है। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में बेटा एपीज हनी बी है, बॉम्बेक सिल्कवर्म है, लेसीफर लॉक इंसेक्ट है। ये बेटा ज्यादातर मेंबर इसके वेक्टर की तरह भी काम करते हैं, डिजीज ट्रांसमिटिंग एजेंट है। गलती मत कर देना भैया कि मलेरिया फीमेल मॉस्किटो एनाफिलिस से होता है, मलेरिया को फैलाता है ये, मलेरिया प्लाज्मोडियम से होता है, ऐसी गलतियां हो जाती है। तो बच्चों गर्गेरियस पेस्ट लोक्यूस्ट होता है, लिविंग फॉसिल लिमुलस होता है, सिल्वर फिश लेपिस्मा होता है, याद रखिएगा। तो silver fish is not true fish. Phylum Mollusca की तरफ चलते हैं बेटा, सेकंड लार्जेस्ट फाइलम है। बॉडी कवर्ड होता है कैलकेरियस स्केल के स्केल के द्वारा, बॉडी अनसेगमेंटेड है, इसमें distinct head, muscular foot, visceral hump पाए जाते हैं। Space between hump and mantle हम्प और मेंटल के बीच का जो स्पेस होता है मेंटल कैविटी बोलते हैं। इसमें बेटा फेदर लाइक गिल्स होते हैं जो हेल्प करते हैं रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन दोनों में। माउथ बेटा फाइल लाइक रेस्पिंग आर्गन होता है जिसको रेडुला बोलते हैं। और याद रखिएगा सिमेट्री तो इसमें चेंज होती है बाइलेटरल टू एसिमेट्रिकल। पाइला बेटा एप्पल स्नेल है, पिंक्टाडा पर्ल ओयस्टर है, सीपिया कैटल फिश है, लोलिगो स्क्विड है, ऑक्टोपस डेविल फिश है, एप्लीसिया सीमा हेयर है, डेंटेलियम बेटा टसल होता है, जबकि कीटोप्लूरा बेटा काइटन होता है। अब phylum Echinodermata, all marine member होते हैं बेटा, एंडोडर्म कैलकेरियस आसिल्स का बना होता है, स्पाइनी स्किन एनिमल होते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर इसका है वाटर वेस्कुलर सिस्टम। फिर गलती मत करिएगा वाटर वेस्कुलर सिस्टम और कैनाल सिस्टम में। अब वाटर वेस्कुलर सिस्टम काम किसमें करता है? Locomotion, capture and transport of food, respiration. Excretory system बेटा यहाँ एब्सेंट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। इंपॉर्टेंट एनिमल याद कर लेते हैं बच्चों, तो एस्ट्रियास होता है स्टारफिश, इकाइनस होता है sea urchin, Antedon sea lily, Cucumaria sea cucumber, Ophiura होता है ब्रिटल स्टार। फाइलम बेटा हेमी कार्डेटा की तरफ चलते हैं, जिसको पहले कार्डेटा में रखा गया था, अब नॉन कार्डेट में सेपरेट फाइलम में दे दिया। स्टोमोकार्ड, रूडिमेंट्री नोटोकार्ड, बहुत टेम्परेरी, और बॉडी बेटा डिवाइडेड है तीन पार्ट में, प्रोबोसिस में, कॉलर में, ट्रंक में। एक्सक्रीशन बेटा प्रोबोसिस ग्लैंड के द्वारा है। Have rudimentary structure in collar region called stomochord, similar to notochord. Example बेटा ब्लेनोग्लासस है, सैग्लासस है। Cyclostomata circular mouth, ectoparasite on some fishes, gill pair होते हैं सिक्स टू फिफ्टीन। जा बेटा एब्सेंट होता है, एग्जाम्पल है पेट्रोमाइजन, लैम्प्रे, मिक्सिन, हैगफिश। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है पेरेंटल केयर का, आपको जवाब देना होगा। अब बेटा चलते हैं फिश की तरफ। कॉन्डिक्थिस, कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन होगा, नोटोकार्ड हमेशा पाया जाएगा, ओपरकुलम एब्सेंट होगा जबकि ऑस्ट्रिक्थिस में पाया जाता है। प्लेक्वाइड स्केल बेटा यहाँ पर पाई जाएगी, Scoliodon dog fish, Pristis sawfish. इसके बाद बेटा ट्राइगन स्टिंगरे होता है, इलेक्ट्रिक आर्गन टार्पिडो में होता है। ऑस्ट्रिक्थिस की बेटा बात करते हैं तो कॉन्डिक्थिस को लगातार तैरना पड़ता था एयर ब्लैडर की एब्सेंस की वजह से। बोला होगा भगवान से, भैया हमेशा तैरते हैं थक जाते हैं, तो भगवान ने कहा जाओ तुम्हारे बच्चे को दे देंगे एयर ब्लैडर। ठीक, तो ऑस्ट्रिक्थिस में एयर ब्लैडर प्रेजेंट है, एयर ब्लैडर एयर सैक में बेटा कंफ्यूज मत होना। साइक्लॉइड सिट्रोइड स्केल है, ओपरकुलम प्रेजेंट है, फोर पेयर गिल है, मोस्टली बेटा ओवीपैरस है, इसका मतलब कुछ मेंबर विविपैरस भी होंगे। एग्जाम्पल देख लेते हैं, मेरीन फिश में एक्सोसीटस है, हिप्पोकैम्पस है, फ्रेश वाटर में लैबी है, काटला है, क्लेरियास है, एक्वेरियम में बेटा बेटा और पेट्रोफिलम। एम्फीबिया आ जाते हैं बेटा, मेढक जिसमें आता है, एक तो जानते हैं इसमें नेक और टेल दोनों एब्सेंट है बच्चों। क्लोएका बेटा कॉमन ओपनिंग है दोनों के लिए, for reproduction and excretion. Tympanum बेटा ईयर को रिप्रेजेंट करता है, बूफो टोड है। इसके बाद हाइला ट्री फ्रॉग है, सैलामेंडर है, इक्थियोफिस इसके मेंबर है।
स्केल्स में बेटा रेप्टाइल आते हैं तो इसमें स्केल्स या स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, स्नेक लेजेंड इसके मेंबर होते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बेटा बात है कि इसका हेमीडेक्टाइलस कैमेलियन बहुत इंपॉर्टेंट मेंबर है। वैसे तो three and half chambered heart है, लेकिन क्रोकोडाइल एलिगेटर में फोर चैम्बर्ड हार्ट पाए जाते हैं। बर्ड्स में बेटा आते हैं तो यहाँ पर ऑयल ग्लैंड होती है बेस ऑफ टेल में, और बेटा स्केल जो होता है हैंड लिम्ब में पाया जाता है। इसमें बर्ड्स का नाम जानते ही है, पैबो है, पिस्टिकुला है, क्रोज है, नियोफ्रान जो वल्चर है, कई बार सवाल पूछा गया। मैमल बेटा आ जाओ तो हम लोग का अपना करेक्टर है, मेमोरी ग्लैंड है, हेयर ऑन स्किन है, और ज्यादातर मेंबर बच्चों इसके विविपेरस होते हैं, लेकिन ओरिन्थोरिंकस इसका ओविपेरस होता है। और कंगारू के बारे में जानते होंगे, फ्लाइंग फॉक्स के बारे में जानते होंगे, हम लोग तो मैमल है ही है, तो मैमल का एग्जाम्पल याद रखिएगा, हर जगह पाए जाएंगे। तो ये बेटा एक था रिफाइंड रिकैप, जल्दी जल्दी कान में लगा के इसको सुन सकते थे। अब मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, ये हो गई चैप्टर की बात और ये हो गया रिकैप। अब एक चीज और दिखा दें कि न्यू लाइट की टेस्ट सीरीज नीट के पेपर से कितनी सिमिलर होती है, और neet 2024 में भी ऐसे ही आपको पेपर मिलेगा न्यू लाइट की टेस्ट सीरीज से। तो प्यारे बच्चों, हम लोगों ने देखी इंपॉर्टेंट पैराग्राफ, इसलिए पूरे चैप्टर को हमने आपको रिकैप करा दिया। अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि ये पेपर, हमारा जो पेपर भी बनता है वो न्यू लाइट का पेपर नीट के पेपर से कितना सिमिलर होता है। 21 में दिखाएंगे, 22 में दिखाएंगे, 23 में दिखाएंगे और 5 मई को 24 में भी दिखाएंगे। अब बच्चा देखो, ये था 2021 का पेपर कॉम्प्लीट, यहां पर देखो कॉम्प्लीट, 6/1/2021 का paper, chapter wise revision test T three. 2022 भी देख लीजिए, all vertebrates are chordate but all chordates are not vertebrate. देखिए ऑल कार्डेट्स आर वर्टिब्रेट। ये पेपर बेटा हुआ था यूबीटी 11/5/2022 को। 2023 भी देख लीजिए, radial symmetry is not found in, ये नीट का क्वेश्चन है, और रेडियल सिमेट्री आकर्स इन, ये हमारा सवाल है। आरबीटीएस जो 10/1/2023 को हुआ, यहां भी ये सवाल देख लीजिए। अब देखिए ये मैचिंग देखिए, यहां पर देखिए टीनिया सोलियम एंड फेशियल है, यहां देखिए फ्लेम सेल, और यहां देखिए फ्लेम सेल, कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल, और यहां देख लीजिए कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल। नीचे आ जाइए यूरिकोज ग्लैंड, और यहां देख लीजिए यूरिकोज ग्लैंड। मतलब बेटा पेपर में कुछ भी चीजें नहीं छोड़ी जाती हैं। 21 में देखा, 22 में देखा, 23 में देखा, 24 में भी देख लेना, और बिल्कुल हल्के में मत लेना।
ऐसे सारे बच्चे जो पढ़ पढ़ के सेचुरेट हो गए, उनसे हम कहेंगे टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करो, दबा के टेस्ट दो, गलती को थोड़ा इंप्रूव करते जाओ और सिलेक्शन आराम से होगा, ठीक है ना। तो प्यारे बच्चों, ये सब प्रयास कैसा लग रहा है जरूर इस वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। यूनिट वन हमने कंप्लीट कर दिया, अब आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। अगर कमेंट करेंगे तो इस तरह के वीडियो और बनेंगे। तो बच्चों एक बात और दिल की बात कर लें, आपसे बड़ा इमोशनल रिश्ता है, इस एज में हमें ये सब बहुत वीडियो बनाने की जरूरत नहीं है अब, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि एक भी बच्चा जो साधन विहीन है, घर में बैठ के पढ़ रहा है, उसकी भी इच्छा पूरी हो, वो भी डॉक्टर बने। फिर आओ, बढ़िया एकदम स्टेथोस्कोप, बढ़िया एप्रिन, बढ़िया पार्टी। तो इसी आशा और उम्मीद के साथ बच्चों मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच बच्चों। जय हिंद, जय भारत।